Rehabilitation Society of the Visually Impaired chapter two introduction of input device. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। और जिन लोगों ने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, हमारे बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि हमारा जो भी वीडियो अपलोड हो वो उसका आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए चलते हैं, आज हमारा टॉपिक है Input Device. Input Device होती कौन कौन सी है, इससे पहले मैंने आप लोगों को बताया था कीबोर्ड के बारे में और कीबोर्ड में कौन कौन सी कीज़ होती है दोस्तों। और आज मैं आप लोगों को बताऊंगी Input Device में और कौन कौन सी डिवाइसेस आती हैं। फर्स्ट हमारा कीबोर्ड हो चुका है एंड सेकंड हमारा है माउस। माउस देखिए दोस्तों तीन तरह के होते हैं। अगर हम टाइप्स ऑफ माउस की बात करें तो फर्स्ट माउस जो होता है वो optical mouse, second track ball mouse and third wireless mouse. तो आपको माउस की बात अगर देख की जाए तो माउस में जो है तीन बटन होते हैं। एक आपको होता है left click, right click and then बीच में होता है हमारा मिड में स्क्रॉल बटन। ओके दोस्तों, तो स्क्रॉल बटन से आप कर्सर को मूव कर सकते हैं up to down, left to right. Okay, तो ये रहा हमारा माउस। फिर हमारी कुछ और भी डिवाइसेस हैं, उनके बारे में आज आपको बताऊंगी। Input Device में हमारा आता है जॉयस्टिक। अब जॉयस्टिक जैसा कि आपको पता चल रहा है कि एक तरह की स्टिक होती है दोस्तों, और जो है इसका यूज़ कुछ मशीनों में किया जाता है। फिर नेक्स्ट हमारी डिवाइस है M I C R. M I C R stand for magnetic ink character recognition. Okay, तो M I C R device जो होती है दोस्तों वो बैंक में आप देख पाओगे कि बैंक में इसका यूज़ होता है। डिजिट को जो है वो कैरेक्टर में कन्वर्ट करती है, कुछ हमारा जो कोड होता है। फिर नेक्स्ट है हमारा O M R, means O M R stand for optical mark reader. Okay, next device है हमारी O C R, optical character reader. Okay दोस्तों, फिर हमारी और भी बहुत सारी डिवाइसेस हैं, जैसे स्कैनर हो गया। स्कैनर में आपको पता है दोस्तों कि हमारा मतलब जो भी हम बुक्स या पेजेस जो भी लगाते हैं वो स्कैन होकर के हमारे मॉनिटर पर डिस्प्ले होता है। ओके, और स्कैनर हो गया आपका, जॉयस्टिक हो गया, M I C R, O C R, ये सारी चीज़ें Input Device के अंदर आती है दोस्तों। तो ये हमारा रहा Input Device. तो बताइएगा कि हमारा ये ट्यूटोरियल आपको कैसा लगा, और जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब अभी भी नहीं किया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। ओके दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले ट्यूटोरियल में। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।